सो हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. Central Bank of India sub staff Safai Karmchari general awareness के इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चन देखेंगे इस वीडियो में। सही करने का टारगेट थर्टी में थर्टी है, क्योंकि इसमें आसान क्वेश्चन को लिए गए हैं और ये आप लोग के ग्रुप डी ऑफिशियल पेपर से लिए गए हैं। सारे क्वेश्चन को अटैम्प्ट कीजिए, लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। बाकी ये Practice Set 14 है, इससे पहले वाला Practice Set जो कैंडिडेट नहीं देखे हैं इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग वो भी देख लीजिएगा। बाकी चलिए आज का Practice Set शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, सारे क्वेश्चन आप लोग के आसान हैं। पाक जल संधि किन दो देशों के बीच स्थित है? Between which two country is the Palk water treaty located? Bharat Sri Lanka, Bharat Maldives, Bharat Bangladesh या भारत पाकिस्तान? राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? पाक जल संधि कहाँ पे है, किन दो देशों के बीच है पाक जल संधि? राइट आंसर इसका भारत और पाकिस्तान नहीं होगा। राइट आंसर इसका हो जाएगा भारत और श्रीलंका। फर्स्ट ऑप्शन देखिए, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे का क्वेश्चन इसी टाइप से देखिए। Next question, question number second, आप लोग को बताना है कि पृथ्वी की चुंबकीय रेखा कहाँ से गुजरती है? Where does the earth magnetic line pass? Kanyakumari, Visakhapatnam, Trivandrum या कोची? राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? पृथ्वी की जो चुंबकीय रेखा है ये गुजरती है त्रिवेंद्रम से। राइट आंसर इसका हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, त्रिवेंद्रम यानी कि तिरुवनंतपुरम, जो कि केरल की राजधानी है। इसी टाइप से चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। Next question, question number third देखिए, म्यांमार की सीमा किस भारतीय राज्य से मिलती है? Myanmar shares its borders with which Indian state? Paschim Bengal, Assam, Tripura या मिजोरम? म्यांमार की जो बॉर्डर्स है ये किस राज्य से भारत की, इन चारों में से बताइए किस राज्य से मिलती है, किस राज्य से लगती है? राइट आंसर इसका हो जाएगा, देखिए जो पश्चिम बंगाल है, असम और त्रिपुरा, ये तीनों जो स्टेट हैं, ये तीनों स्टेट म्यांमार की बॉर्डर से नहीं लगती हैं। राइट आंसर इसका हो जाएगा फोर ऑप्शन मिजोरम। मिजोरम की जो बॉर्डर्स हैं, मिजोरम स्टेट की, ये म्यांमार की बॉर्डर से अटैच है। राइट आंसर फोर ऑप्शन होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, इंदिरा गांधी वन्य जीव अभयारण्य और राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? Indira Gandhi wildlife sanctuary and national parks are following in which state is it located? Chhattisgarh, Uttar Pradesh, Tamil Nadu या केरल? राइट आंसर इसका हो जाएगा इंदिरा गांधी वन्य जीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान ये है तमिलनाडु में। राइट आंसर थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव, विश्व की सबसे ऊंची चोटी हिमालय किस श्रेणी का भाग है? ऑप्शन है ट्रांस हिमालय, हिमाद्री हिमालय, हिमाचल या शिवालिक हिमालय। राइट आंसर इसका हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन हिमाद्री हिमालय।
विश्व की सबसे ऊंची चोटी हिमालय जो श्रेणी है ये है हिमाद्री हिमालय का भाग। राइट आंसर सेकेंड ऑप्शन होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू यानी कि गॉडविन ऑस्टिन ये किस पर्वत श्रृंखला का भाग है? काराकोरम, लद्दाख, जास्कर या पीर पंजाल? सभी को पता होना चाहिए भारत की जो सबसे ऊंची चोटी है गॉडविन ऑस्टिन ये है काराकोरम पर्वत श्रृंखला का भाग। राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन, नासिक एवं मुंबई के बीच कौन सा दर्रा स्थित है? Which pass is situated between Nashik and Mumbai? Thalghat, Bhorghat, Palghat या सेनकोट्टा? राइट आंसर हो जाएगा इसका नासिक एवं मुंबई के बीच जो दर्रा है ये है थालघाट दर्रा। राइट आंसर हो जाएगा first option. Question number eight देखिए, next question, question number eight, Bhorghat ये किन दो शहरों को जोड़ता है? तिरुवनंतपुरम एवं मदुरई, कोयम्बटूर एवं कोचिंग, नासिक एवं मुंबई और मुंबई एवं पुणे। राइट आंसर इसका क्या होगा? भोर घाट जो है ये दो शहरों को जोड़ता है, मुंबई और पुणे को। राइट आंसर इसका हो जाएगा four option. Question number nine, Manas tiger reserve Bharat के किस राज्य में स्थित है? Manas tiger reserve is located in the state Kerala, Uttarakhand, Paschim Bengal या असम। राइट आंसर इसका क्या होगा? मानस टाइगर रिजर्व ये लोकेटेड है असम राज्य में। राइट आंसर हो जाएगा फोर ऑप्शन। आगे क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन, शिवालिक का निचला भाग क्या कहलाता है? What is the lower part of Shivalik called? Khadar, Terai, Bangar या भाबर? शिवालिक का जो निचला भाग होता है इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं भाबर। राइट आंसर हो जाएगा फोर ऑप्शन। शिवालिक का जो निचला भाग होता है उसे भाबर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, next question, question number eleven, Amarkantak किस पहाड़ी की सर्वोच्च शिखर है? Amarkantak is the highest peak of which hill? Satpura, Maikal, Nilgiri या शिवालिक? अमरकंटक किस पहाड़ी की सर्वोच्च शिखर है? राइट आंसर हो जाएगा इसका अमरकंटक जो है ये मैकाल पहाड़ की सबसे सर्वोच्च शिखर है। सबसे ऊंचा शिखर अमरकंटक ये मैकाल पहाड़ की है। राइट आंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, कोयम्बटूर एवं कोचीन के बीच स्थित पालघाट की ऊंचाई क्या है? आपको बताना है इसकी ऊंचाई क्या है। 580 मीटर, 630 मीटर, 305 मीटर या 280 मीटर। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? पालघाट की जो ऊंचाई है ये है 305 मीटर। थर्ड ऑप्शन देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, दस डिग्री चैनल के निम्न में से किसको अलग करता है? दस डिग्री चैनल है, ये निम्न में से जो ऑप्शन दिया गया है इसमें से किसको अलग करता है, ये आप लोग को याद करना होगा। सात डिग्री, आठ डिग्री, नौ डिग्री, दस डिग्री, ये किस चीज़ को अलग करती है? इसका देखिए राइट आंसर क्या होगा। दस डिग्री चैनल है, ये करती है अंडमान व निकोबार। जो अंडमान व निकोबार है इसको अलग करती है। राइट आंसर इसका हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन। इसी टाइप से आप लोग लगाते चलिए, बाकी आप लोग जितना भी सही करते हैं कमेंट में बताइएगा। Question number fourteen, Shimla, Kullu, Manali, Mussoorie, Darjeeling आदि जो प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है ये हिमालय के किस क्षेत्र भाग में है? हिमालय के किस क्षेत्र भाग में है आप लोग को बताना है। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? देखिए जो हिमालय का हिमाचल भाग है इसमें जितने भी ऊपर लिखे गए हैं प्रसिद्ध पर्यटक स्थल, ये हिमालय के हिमाचल क्षेत्र में पाए जाते हैं। हिमालय के हिमाचल भाग में स्थित हैं ये सारे जितने भी पर्यटक स्थल हैं। Next question, question number fifteen आप लोग को बताना है, भारतीय रेलवे की सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन कौन सी है? ऑप्शन देकर बताइए कि भारतीय रेलवे की सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन कौन सी है। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? भारत की जो सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन है ये है विवेक एक्सप्रेस, जो कि डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक जाती है। आप ये जो मैप देख रहे हैं यहाँ पर देखिए, ये है डिब्रूगढ़। डिब्रूगढ़ जो कि असम में है और ये असम से लेकर कन्याकुमारी जो कि तमिलनाडु में है, यहाँ से यहाँ तक जाती है। राइट आंसर ये कौन सी एक्सप्रेस हो जाएगी? Vivek express. Third option right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पूर्वी तट पर स्थित पारादीप बंदरगाह ये किस राज्य में स्थित है? पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु? पूर्वी तट पर जो स्थित पारादीप बंदरगाह है ये है उड़ीसा राज्य में। राइट आंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, भारत के पश्चिमी तट पर स्थित गुजरात से गोवा तक के तट को किस नाम से जाना जाता है? मालाबार तट, कोंकण तट, कन्नड़ तट या गुरुमंडल तट? भारत के पश्चिमी तट पर स्थित जो गुजरात से गोवा तक के तट है इसे कोंकण तट के नाम से जाना जाता है। सेकेंड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, next question, question number eighteen, Andaman Nicobar द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? Mount Harrier, Barren, Mount McKinley या सैडल पीक? राइट आंसर क्या होगा? अंडमान निकोबार द्वीप समूह की जो सबसे ऊंची चोटी है ये है Saddle Peak. Four option right answer हो जाएगा इसका।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, ग्रीष्म ऋतु में चलने वाले तीव्र अर्थ हवाओं को बंगाल में किस नाम से जाना जाता है? काल बैसाखी, काफ़ी वर्षा, नार्वेस्टर या आम्र वर्षा? राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ग्रीष्म ऋतु में चलने वाले तीव्र हवाओं को बंगाल में कहा जाता है, ये कहा जाता है काल बैसाखी। राइट आंसर फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मानसून का प्रत्यावर्तन काल किस ऋतु को कहा जाता है? शीत ऋतु को, शरद ऋतु को, ग्रीष्म ऋतु या बसंत ऋतु को? राइट आंसर क्या हो जाएगा? मानसून का जो प्रत्यावर्तन काल है ये कहा जाता है शरद ऋतु को। सेकेंड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, चिनाब किसकी सहायक नदी है? सभी कैंडिडेट को पता होगा, गंगा, सिंधु, ब्रह्मपुत्र या कावेरी। राइट आंसर इसका हो जाएगा चिनाब जो सहायक नदी है ये है सिंधु नदी की। राइट आंसर हो जाएगा second option. Question number twenty two देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, शरावती नदी पर स्थित जोग जलप्रपात भारत के किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक या गोवा? देखिए जो जोग जलप्रपात है ये है कर्नाटक राज्य में, ये शरावती नदी पर है और इसका राइट आंसर हो जाएगा third option. Next question, question number twenty three, Bharat के किस राज्य की सीमा भूटान से नहीं मिलती है? सिक्किम, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश या मेघालय? भारत की जो सीमा है ये भूटान से नहीं मिलती। कौन सा राज्य है? सिक्किम, पश्चिम बंगाल और अरुणाचल प्रदेश, ये तीनों राज्य की सीमा भूटान राज्य से मिलती है। मेघालय जो राज्य है इसकी जो बॉर्डर्स हैं ये भूटान राज्य से नहीं अटैच है। राइट आंसर हो जाएगा फोर ऑप्शन। आगे क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर, डोडाबेटा, धूपगढ़ या कालसुबाई? राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? सतपुड़ा श्रेणी की सबसे जो ऊंची चोटी है ये है धूपगढ़। पहले भी लगता है हम कराए हैं। राइट आंसर इसका हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, सिंगालीला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, बिहार या असम? सिंगालीला राष्ट्रीय उद्यान ये है पश्चिम बंगाल में। राइट आंसर हो जाएगा first option. Question number twenty six, Bharat में संविधान से कृषि किस सूची का विषय है? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या अवशिष्ट सूची? भारत के संविधान में कृषि किस सूची का विषय है? राइट आंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन, राज्य सूची। Next question, question number twenty seven, Bharat में हरित क्रांति की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन देखिए और बताइए। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ छियासठ से लेकर सड़सठ तक। राइट आंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन, वर्ष उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक भारत में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिए।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, नीलगिरी की पहाड़ी भारत के किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल या तमिलनाडु? राइट आंसर इसका हो जाएगा नीलगिरी जो पहाड़ी है यह है तमिलनाडु राज्य में। फोर ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर, गोविंद बल्लभ पंत सागर या गांधी सागर? राइट आंसर इसका हो जाएगा थर्ड ऑप्शन गोविंद बल्लभ पंत सागर, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। अगला question, last question, question number thirty देखिए, ये आज की वीडियो का लास्ट थर्टी क्वेश्चन है। भारत में अल्युमिनियम उद्योग का पहला कारखाना कहाँ स्थापित किया गया था? ऑप्शन देखिए और बताइए। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन पश्चिम बंगाल का जेके नगर, जहाँ पर भारत में सबसे पहले अल्युमिनियम उद्योग यानी कि अल्युमिनियम कारखाना स्थापित किया गया था। थर्ड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आज के वीडियो में आप लोग के top thirty question sub staff paper का कराए। बाकी आप लोग के मन में कोई भी प्रश्न होगा, क्वेश्चन होगा, आप लोग कमेंट के जरिए पूछ लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से इसी टाइप से क्वेश्चन अगला देखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।